साढ़े तीन महीने की प्रेग्नेंट थी मैं तो हस्बैंड ने उस उनकी माँ ने और उनकी बहन ने मुझे ज़बरदस्ती पकड़ के गला भींच के मेरा बेड पर पटक के मुझे दवाई खिला दी। यही वजह थी कि मैं बच्चा नहीं करूँगा, मैं दूसरी शादी करूँगा।
एक दिन भी खुश नहीं रखी। और इसका एक तीन साल का बेटा भी है। हम उसके मारे तड़प रहे, हमारी बेटी रो।
इसे ऐसी कोई दवा भी खिलाता है जिससे इसका मानसिक संतुलन बिगड़ा रहता है और ये इतनी कमज़ोर हो जाती है।
जय हिंद दोस्तों। एक कहावत आपने अक्सर सुनी होगी कि बेटियों के नसीब से डर लगता है, बेटियों से डर नहीं लगता। वाकई बेटियाँ माता पिता के लिए बेहद प्यारी होती हैं और उन्हें पढ़ाकर लिखाकर बड़ा किया जाता है, फिर उसके लिए एक वर चुना जाता है और वर इसलिए चुना जाता है कि वो ताउम्र उसकी रक्षा करेगा, ताउम्र उसको ठीक से रखेगा। जैसे माँ बाप उसको पालते हैं और माँ बाप ये कोशिश करते हैं कि उसी तरह से जो उसका वर, उसका हस्बैंड, उसका पति, उसका शौहर है, वो उसको उसी तरह से प्यार देगा जैसे कि एक माँ बाप प्यार देते हैं। मगर ज़्यादातर उल्टा निकलता है और इसीलिए शायद माता पिता भी बेटियों से इसीलिए डरते हैं। गर्भपात जैसी घटनाएँ अक्सर आपको देखने के लिए मिलती होंगी, ये भी शायद इसीलिए होती हैं। एक बेटी हमारे पास इस वक्त मौजूद है। इस बेटी की शादी को महज अभी पाँच वर्ष पूरे हुए हैं। बेटी के माता पिता ने बदस्तूर जिस तरह से शादी की जाती है, शादी की, दान दहेज दिया, मगर जो बेटी के ससुराल वाले हैं, यानी कि मैन जो इसका हस्बैंड है, वो उस दहेज से खुश नहीं हुआ और वो कुछ दिन के बाद में ही कार की डिमांड करने लगा। जिस तरह से इसका कहना है वो भी हम बात करेंगे। अब ये साढ़े तीन महीने से गर्भ से थी, जबरन इसको दवाई पिलाई गई और इसका गर्भपात करा दिया गया, क्योंकि जो डॉक्टर है वो पेशे से डॉक्टर है, इसका जो पति है। मामला है बुलंदशहर के थाना औरंगाबाद के गांव अलीना का। वहीं की एक बेटी है, वो हमारे पास यहाँ पहुंची है। आज बुलंदशहर एसएसपी से उसने न्याय की गुहार भी लगाई है। देखते हैं कि क्या पूरा मामला है। आपका नाम?
मेरा नाम नेहा है।
नेहा, शादी को कितना समय हो गया और कहाँ शादी हुई, क्या पूरा मामला है बताइए।
मेरी शादी को पाँच साल हो गए हैं और काफ़ी शादी के कुछ टाइम तक तो सब कुछ ठीक था। उसके बाद मुझे मेरे हस्बैंड ने ऐसे ही टॉर्चर करना शुरू कर दिया। दूसरी लड़की के साथ रिलेशन हो गए थे उनके।
हम्म, कितने समय के बाद रिलेशन हुए होंगे?
और
शादी जब हुई थी तो दान दहेज दिया था माता पिता ने?
शादी के कोई मेरे माँ बाप ने अपने हैसियत के हिसाब से तो ठीक दिया था उस टाइम पे, लेकिन वो मेरे ससुराल वाले उस दहेज से खुश नहीं थे बिल्कुल भी।
हम्म। हम्म। क्या मांग रहे थे?
वो दहेज में कार की डिमांड करते थे कि अपने माँ बाप से कार के लिए हाँ।
कार कार वार लेकर आओ। हम्म। अच्छा उसके बाद क्या हुआ? आपके हस्बैंड का जो रिलेशन है वो किसी लड़की से हो गया, फिर क्या हुआ?
वो लड़की को, उस लड़की को जिससे रिलेशन थे उसको घर पे खुद लेके आए। वो
कितने समय के बाद की बात है ये? शादी कितने समय बाद?
सा, शादी के अभी एक साल बाद की बात है, उस लड़की से रिलेशन हो गए, उसको घर लेके आया, उस अपने रूम में लेके सोता था, मुझे बाहर सोने के लिए टॉर्चर करता था।
हम्म।
सास सब इस सास
यानी आपका जो हस्बैंड है वो किसी दूसरी महिला को साथ लेकर आता है, घर पहुंचता है, जिस बेडरूम में आप लोग सोते थे उस बेडरूम में उस महिला को लेकर चला जाता है, आपको बाहर निकाल देता है। आप घर में कहाँ सोती थी फिर?
मैं रूम से बाहर सास के पास सोती थी और वो रूम में उस लड़की के साथ सोते थे।
हम्म। तो कभी आपकी जो सासू माँ हैं उन्होंने नहीं कहा कि बेटा तू ऐसा क्यों कर रहा है?
उन्होंने कुछ भी नहीं कहा, वो उल्टा मुझे धमकाती थी कि रहने दे, कोई बात नहीं, अभी बीमार है, ये है, वो है।
बीमार कौन था?
उस लड़की के लिए बोलती थी कि बीमार है, कुछ दिन के लिए आई है, चली जाएगी। मुझे डराते थे, धमकाते थे।
तो ऐसा तो नहीं था कि वो लड़की किसी रिलेशन में हो और वहाँ के दवाई गोली खाने के लिए रह रही हो, ऐसा हो या कुछ अलग ही मामला था?
नहीं, ऐसा तो नहीं है कुछ भी।
हम्म। खाली उसको लेकर ही आया थे।
हाँ, बस वो घर पे उसको रखा था कुछ दिन, फिर उसको लेके बाहर निकल गया।
हम्म। आपके हस्बैंड क्या काम करते हैं?
मेरे हस्बैंड उसी हॉस्पिटल में, फरीदाबाद हॉस्पिटल है, उसमें नर्सिंग का कोर्स करते हैं।
नर्सिंग का कोर्स।
हाँ।
अच्छा, यानी डॉक्टरी वगैरह करते हैं वहाँ। क्या नाम है?
ये उनका नाम चेतन है।
चेतन। तो एक बात बताइए, आपने हरियाणा में रिपोर्ट दर्ज कराई, आपका कहना जिस कराई थी वहाँ पे?
वहाँ पर रिपोर्ट दर्ज कराई थी, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई।
आपने तहरीर में गर्भपात का जिक्र किया है कि साढ़े तीन महीने का जो आपका गर्भ था वो गिरवा दिया गया जबरन, दवाई खिलाई गई, वो क्या पूरा मामला है? दवाई कैसे खिलाई, किसने खिलाई और गर्भ कैसे गिरा?
साढ़े तीन महीने की प्रेग्नेंट थी मैं, तो हस्बैंड ने, उस उनकी माँ ने और उनकी बहन ने मुझे ज़बरदस्ती पकड़ के गला भींच के मेरा बेड पर पटक के मुझे दवाई खिला दी।
दवाई खिलाई आपको क्यों, क्या वजह रही, दवाई क्यों खिलाई गई?
यही वजह थी कि मैं बच्चा नहीं करूँगा, मैं दूसरी शादी करूँगा, मुझे एक मुझे नहीं चाहिए दूसरा बच्चा।
ऐसा कहते हैं वो।
वो डील यही बात बोलते हैं मुझसे, बार बार यही बात बोलते हैं, मुझे टॉर्चर करते हैं ये बात के बोल बोल के।
तो आपने अपने माता पिता से ये बात नहीं बताई सब?
मैंने बताई थी ये सब बात, सारी बात माँ माँ बाप को भी।
हम्म। कितने समय से आपको ये परेशान कर रहा था?
शादी के कुछ महीने बाद से ही मुझे टॉर्चर करते हैं ये बात बोल बोल के
हम्म। दूसरी शादी करने के लिए।
कि मैं दूसरी शादी करूँगा, उसको भी रखूँगा, दोनों तीनों साथ रहेंगे।
हम्म। तो भैया दूसरी शादी करनी है तो कर लो, मगर ऐसे गर्भ को गिराना, ऐसे गर्भपात करना, ये तो गलत है। चलिए बिटिया की जो हालत है वो इस लायक नहीं है कि हम इससे ज़्यादा बात कर सकें, क्योंकि गर्भपात हुआ जिसके कारण कमज़ोरी बहुत ज़्यादा है, ज़्यादा बोल भी नहीं पा रही है। इनकी मम्मी भी यहाँ मौजूद हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। माँ जी आप थोड़ा सा बता दीजिए कहाँ तक इसमें सच्चाई है? एक बेटी हार थक के तब सामने आती है जब सारे दरवाजे उसके लिए बंद हो जाते हैं। पहले वो अपने माँ बाप से गुहार लगाती है कि किसी तरह से उसके ससुरालजन, उसका पति उसको सही रखने लगे, उसके भाई माता पिता उसको जाके धमकाएं, डराएं या किसी भी तरह से समझाने बुझाने से उसकी बात मानकर वो उसको सही रखने लगे। उसके बाद में पंचायत वगैरह जुड़ती है। दो से तीन बार पंचायत भी हुई। पंचायत होने के बाद में इसको वहाँ भेज दिया जाता है, मगर जो पंचायत में मुखिया बैठे हुए थे उन मुखियाओं की बात को भी उसने नकार दिया और वो इतना बेवफा हो गया कि अपनी पत्नी के साथ में इतनी बेवफाई सामने करने लगा कि दूसरी औरत को लाकर अपने घर में रखने लगता है। क्या सच्चाई है इसमें माँ जी, वो थोड़ा बताइए।
सर, हमारा ये अकेली लड़की है और उसकी डिमांड से भी ज़्यादा हमने पैसा लगाया, लेकिन हमारी बेटी उसने एक दिन भी खुश नहीं रखी। और इसका एक तीन साल का बेटा भी है, हम उसके मारे तड़प रहे, हमारी बेटी रो रो के तड़प रही है, लेकिन वो बेटा भी नहीं दे रहा। तीन महीने, साढ़े तीन महीने का इसका गर्भ गिरा दिया। ये बेहोश हालत में पड़ी थी, आप हॉस्पिटल पहुँच गया और माँ चली गई जंगल खेतन पे, लेकिन हमारी बेटी उसने नहीं तकी। हम पहुँचे हैं, जब हमें खबर मिली वहाँ से तो हम अपनी बेटी को उठाए आए। जब हम वो चौकी पहुँचे हैं बागपुर थाने में, हमारी वहाँ भी सुनवाई नहीं की सर। हम बहुत परेशान हैं, हमारी अकेली बेटी है ये। हमें इंसाफ चाहिए सर, हमारी बेटी का बेटा चाहिए हमें।
इसलिए ये कहावत जो है वो सच्ची दिखाई और सुनाई भी देती है। ये आंसू सच्चे आंसू हैं। अपनी बेटी से बेइंतहा मोहब्बत करता है पिता और उसके लिए वर ढूंढता है इसलिए कि उसकी रक्षा करेगा, उसे अच्छे से रखेगा। यहाँ पर इस वक्त पिता भी मौजूद हैं, बेटी भी यहाँ मौजूद है, माँ भी है। माँ का रो रो कर बुरा हाल है, आँख का आंसू नहीं टूट रहा। बेटी इसलिए सामने नहीं रो रही कि माँ का दिल इतना कमज़ोर है कि उसके आंसू पहले से ही नहीं टूट रहे और बाद में क्या होगा। चलिए ठीक है, आपसे भी बात कर लेते हैं।
क्या कहता है आपका दामाद? जब आपने पंचायत की करवाई दो तीन, जैसा आपने बताया अभी, क्या था, पंचायत वगैरह हुई थी?
हाँ पंचायत हुई थी दो बार।
हम्म।
दोनों बार पंचायतों में यही चार भाई ने पांच पंचों ने यही कहा कि मैं ठीक रखूँगा, किसी तरीका को परेशान ना होने दूँगा। बाकी वहाँ पे जाने पर ना तो वो दा, डेली दारू पीता और वहाँ के बाद में लड़की को मारता पीटता, यही आती है सामने बात कि मैं इसे नहीं रखूँगा, ये मेरे साथ अच्छी नहीं रखती है।
ऐसा क्या मतलब अच्छी नहीं लगती है?
हाँ।
मतलब मेरे साथ अच्छी नहीं लगती है? तो इतना बिल्कुल सलमान खान है क्या वो एकदम?
पता नहीं।
इतना मतलब अच्छा है वो यार, हद हो गई। जब अच्छी नहीं लगती तो फिर शादी क्यों की थी? फोटो वोटो दिखाया नहीं था आप लोगों ने?
हाँ सारे लोग आए थे, वो सारे लोगों ने देखी थी। देख हाँ जी।
आमने सामने बैठ के?
जब हाँ जी।
इसके हस्बैंड को दिखाई थी? उसके बाद में अब कह रहा है कि अच्छी नहीं लग रही?
हाँ जी।
शादी के पाँच साल के बाद अब कह रहा है कि अच्छी नहीं लग रही, जबकि एक तीन साल का बेटा भी है ना?
हाँ जी, तीन साल का बेटा है। मैंने एक बार ये बोली तुम्हारा बेटा हुआ है, इसका खाता खुलवा दो, उसमें वो छः हज़ार रुपये आते हैं और मेरे मेरे साथ मोटरसाइकिल बैठती अच्छी नहीं लगती है, मैं उसे कहाँ ले जाऊँगा, मैं नहीं खाता खुलवाता।
हम्म।
उन्होंने खाता नहीं खुलवाया, ना ही वो।
मंशा क्या मान के चले उसकी? जैसे ये बिटिया कह रही है कि वो शादी दूसरी करना चाहता है, कुछ ऐसा।
मंशा यही है कि उसके जो दूसरी लड़की से संबंध है, जिस वजह से इसको परेशान कर रहा है। इसे ऐसी कोई दवा भी खिलाता है जिससे इसका मानसिक संतुलन बिगड़ा रहता है और ये इतनी कमज़ोर हो जाती है, जब बार बार इसका इलाज मैं कराता हूँ। मैंने इसके पैसे सारा खर्चा फ़िलहाल मैं उठा रहा हूँ, उसका खर्चा भी नहीं उठाता है, क्योंकि उस वो खर्च अपनी कमाई को उस उस, उस लड़की के साथ उड़ा देता है।
शादी जब आपने की थी तो दान दहेज दिया होगा, जाहिर सी बात है। कार वार का क्या जिक्र है?
हाँ, ये का बाद कार का तो जिगर ब्याह शादी से दो महीना डेढ़ महीना पीछे ही आ गया हमारे सामने।
हम्म।
हमने अपनी हैसियत के हिसाब से शादी करी, पंद्रह लाख रुपए लगाया। वो हाँ जी।
शादी में पंद्रह लाख रुपए लगाए थे, मगर उसे अच्छे नहीं लगे।
उन्हें अच्छा नहीं लगा, वो कार की डिमांड करने लगा।
हाँ।
अब आया कि हमारे लड़के ने कि तुम अच्छा रखोगे तो हम कार भी कर देंगे, अच्छा तो रखो।
हाँ। हम्म।
उन्होंने यहाँ तक भी कहा मैं अच्छा रखना शुरू कर दूंगा। ये अपनी रख एक बेटी है जी।
कितनी बेटी हैं आपको? यही है बेटी?
हाँ जी, एक बेटे दो हैं।
बेटे कितने? दो बेटे हैं।
हाँ।
ऐसा क्या कहेंगे अब, आपकी जो बिटिया है, इसके बेटे को जो तीन साल का है महज, उसको भी बता रहे हैं कि वहीं रख रखा है, नहीं दिया उसको।
नहीं दिया।
हम्म।
उसी के लिए हम सारे बेचैन हैं। हमारा ये वैसा भी अभी माँ का को कभी कभी दूध पीता है। हमें यही प्रशासन से उम्मीद रखते हैं कि वो जल्दी से जल्दी हमारा बच्चा दिवाला दिलवाए इसका।
इस तरह से परेशान होने का जो दर्द है वो एक नहीं, दो नहीं, सैकड़ों नहीं, हज़ारों नहीं, लाखों लोग इसी तरह से सहते हैं और बेटियों से इसीलिए वो लोग डरते भी हैं। अब इन्होंने बुलंदशहर एसएसपी संतोष कुमार जी से यहाँ न्याय की गुहार लगाई है और एसएसपी ने फिलहाल जांच के आदेश दे दिए हैं। अब देखते हैं कि आगे क्या होता है।